Vectors and Equilibrium के दूसरे हिस्से में हम देखेंगे कि वेक्टर मल्टीप्लिकेशन किस तरह की जाती है। दो तरह की वेक्टर मल्टीप्लिकेशन होती हैं, डॉट प्रोडक्ट और cross product. डॉट प्रोडक्ट की मिसाल वर्क है और cross product की मिसाल Torque है। और Torque को पढ़ते हुए हम देखेंगे कि Equilibrium क्या होता है। जब हम दो Vectors को ऐड कर रहे थे ए और बी को, तो हम ए के एक्स कंपोनेंट को बी के एक्स कंपोनेंट में ऐड करते थे और हमारे पास रिजल्टेंट वेक्टर का एक्स कंपोनेंट आ जाता था और इसी तरह वाई कंपोनेंट। मगर जब हम दो Vectors को आपस में मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं। या तो हम उन दो Vectors के पैरेलल कंपोनेंट को आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं या फिर हम उनके परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। इस पूरी चीज़ को समझने के लिए सबसे पहले हम देखना चाहते हैं कि दो Vectors के आपस में पैरेलल कंपोनेंट्स कौन से होते हैं। हमारे पास ए एक्स है और हमारे पास ए वाई है। ए एक्स के पैरेलल बी का कौन सा कंपोनेंट है? बी एक्स, क्योंकि इन दोनों के बीच में एंगल जीरो है। इसी तरह ए वाई के पैरेलल बी वाई है। अब हम देखते हैं परपेंडिकुलर, इनके परपेंडिकुलर कंपोनेंट कौन से हैं। हमारे पास ए एक्स है और हमारे पास ए वाई है। ए एक्स के परपेंडिकुलर बी वाई है, क्योंकि इनके बीच में 90 डिग्री का एंगल बनता है, इसलिए ये परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स कहलाते हैं एक दूसरे के। ठीक है, तो अब हम हम देख सकते हैं कि या तो हम पैरेलल कंपोनेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई करें या फिर हम परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई करें। अगर हम पैरेलल कंपोनेंट्स को करते हैं, ए एक्स को बी एक्स के साथ करते हैं, ए वाई को बी वाई के साथ करते हैं, हमारे पास एक स्केलर क्वांटिटी आती है। इससे भी हमारे पास एक स्केलर क्वांटिटी आती है, इससे भी एक स्केलर क्वांटिटी आती है। इन दो स्केलर क्वांटिटीज को हम ऐड कर लेते हैं, हमारे पास एक और स्केलर क्वांटिटी आती है। चूंकि हमारा आंसर स्केलर है, इसलिए हम इस तरह की मल्टीप्लिकेशन को डॉट प्रोडक्ट कहते हैं। दूसरी तरफ जब हम परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, इसका मतलब है हम ए एक्स को बी वाई के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और ए वाई को बी एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। इन दोनों को जब हम आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, हमारे पास एक वेक्टर क्वांटिटी आती है जो इन दोनों के परपेंडिकुलर होती है इस पेज से बाहर। और ए वाई को जब हम बी एक्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास एक और वेक्टर क्वांटिटी आती है जो कि जेड डायरेक्शन में इस स्क्रीन से अंदर होती है। ये दो जेड क्वांटिटीज हमारे पास आ जाती हैं। हम इन दोनों का नेट इफेक्ट लेना चाहते हैं, हम इन दोनों को ऐड कर लेते हैं। उससे हमारे पास एक और वेक्टर क्वांटिटी आती है जिसको हम किधर लिखें, इधर लिख देते हैं, ये अलग है। इन दोनों को जब हम ऐड करते हैं हमारे पास एक और वेक्टर क्वांटिटी आ जाती है। चूंकि हमारा आंसर वेक्टर होता है इसलिए इस तरह की प्रोडक्ट को हम cross product कहते हैं। इसकी फर्दर डिटेल हम आने वाली स्लाइड्स में देखेंगे। इस स्लाइड का मकसद सिर्फ ये है कि हमें पता हो कि हम जब डॉट प्रोडक्ट ले रहे होते हैं तो हम दो Vectors के पैरेलल कंपोनेंट्स को मल्टीप्लाई करते हैं और जब हम cross product लेते हैं तो हम दो Vectors के परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं।
स्केलर प्रोडक्ट को हम डिनोट करते हैं डॉट से। ए और बी का स्केलर प्रोडक्ट हम ए डॉट बी से डिनोट करते हैं और इसमें हम इनके एक्स कंपोनेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं और वाई कंपोनेंट को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, उनको हम ऐड कर देते हैं। जब हम एक्स कंपोनेंट्स को आपस में ऐड करते हैं, चूँकि हम एक ही एक्सिस के ऊपर दो नंबर्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ऐसा करने से हमारे पास एक स्केलर क्वांटिटी आती है। इसी तरह ए वाई को बी वाई के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, हमारे पास एक स्केलर क्वांटिटी आती है। इन दो स्केलर्स को हम ऐड करते हैं, हमारे पास एक और स्केलर क्वांटिटी आती है, जो कि हमें बताती है इन ओवरऑल ये दोनों वेक्टर आपस में कितने पैरेलल हैं। फॉर एग्जांपल अगर दो वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर हैं ए बी के परपेंडिकुलर है तो इस ए का कोई एक्स कंपोनेंट नहीं होगा और इसी तरह इस बी का कोई वाई कंपोनेंट नहीं होगा। तो ये ओवरऑल हमारे पास स्केलर प्रोडक्ट ज़ीरो आएगी। अगर दो वेक्टर आपस में ऑलमोस्ट पैरेलल हैं या एब्सोल्युटली पैरेलल हैं, उतने ही उनके पैरेलल कंपोनेंट्स बड़े नंबर होंगे, वो आपस में मल्टीप्लाई होकर बड़ा नंबर बनाएँगे, हमारे पास एंड पे एक बड़ा नंबर आएगा। तो यानी स्केलर प्रोडक्ट से हमें, हम बेसिकली एक तरह से ये भी पता चल रहा होता है कि वो दो वेक्टर आपस में कितने ज़्यादा पैरेलल हैं तीनों डायमेंशंस में, अगर हम जेड एक्सिस भी कंसिडर करें। इसके अलावा स्केलर प्रोडक्ट लेने का एक और तरीका है कि हम इनके मैग्नीट्यूड्स को कॉस थीटा के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। कॉस थीटा की ये प्रॉपर्टी होती है कि जब दो वेक्टर आपस में पैरेलल होते हैं, जब उनके बीच में एंगल ज़ीरो होता है तो कॉस ज़ीरो के ऊपर वन होता है, जो उसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है। और जब दो वेक्टर आपस में 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, यानी परपेंडिकुलर होते हैं, तो कॉस 90 जो है वो ज़ीरो होता है, जो कि उसकी मिनिमम वैल्यू है। तो जब हम कॉस, जब ये दो Vectors जो हैं इस वाले केस में, जब ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर थे तो कॉस 90 हो जाएगा, तो हमारा आंसर ज़ीरो आएगा, जैसा कि इस केस में ज़ीरो आ रहा था जब ए एक्स और बी वाई ज़ीरो था। यानी हम कॉस थीटा से वही चीज़ हमें पता चल रही है, और वो ये है कि ये दो Vectors आपस में जितने पैरेलल होंगे उतना ही हमारा नंबर बड़ा होता जाएगा। इसकी मैक्सिमम वैल्यू हमारे पास ए और बी के मैग्नीट्यूड के बराबर हो सकती है, जिस केस में कॉस थीटा वन हो जाएगा। डॉट प्रोडक्ट की एग्जांपल के तौर पे हम वर्क की एग्जांपल कंसिडर कर सकते हैं। अगर हमारे पास एक बॉडी है जो कि पॉइंट ए पे पड़ी हुई है और हम इसके ऊपर एक फोर्स एफ अप्लाई करते हैं और ये पॉइंट ए से मूव करके पॉइंट बी पे चली जाती है। इस ए टू बी जो इसकी डिस्प्लेसमेंट होती है उसको हम डी डिस्प्लेसमेंट वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं। अब वर्क बाय डेफिनेशन अगर हम वन न्यूटन फोर्स अप्लाई करते हैं और वो वन मीटर बॉडी, एक बॉडी वन मीटर फासला तय करती है, तो उसको हम कहते हैं कि वन जाउल वर्क हुआ। यानी वर्क फोर्स के नतीजे में जो डिस्प्लेसमेंट होती है उससे हमें पता चलता है कि कितना वर्क हुआ। और डिस्प्लेसमेंट जो है वो फोर्स के सिर्फ पैरेलल कंपोनेंट से होती है, यानी फोर्स का जो कंपोनेंट डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के पैरेलल है उसकी वजह से डिस्प्लेसमेंट पैदा होती है और जो इसके परपेंडिकुलर है उसकी वजह से डिस्प्लेसमेंट पैदा नहीं होती। इसलिए वर्क को मेजर करने के लिए हमें फोर्स का सिर्फ और सिर्फ वो कंपोनेंट लेना है जो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के या डायरेक्शन ऑफ मोशन के पैरेलल है। और पैरेलल कंपोनेंट्स दो Vectors के अगर हमने लेने हो तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उनकी डॉट प्रोडक्ट लेनी चाहिए। इसलिए वर्क लेने के लिए हम एफ और डी का डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो हमारे पास पता चल जाएगा कि कितना वर्क हुआ।
वेक्टर प्रोडक्ट डिनोट किया जाता है क्रॉस से। ए को बी के साथ हम क्रॉस करें, इसका मतलब है हम इनके परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई करें। कोऑर्डिनेट एक्सिस में जब हम परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, जब हम ए एक्स को बी वाई के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ये ऐसा ही होता है जैसे हम जब हम बचपन में एरिया ऑफ स्क्वायर ले रहे होते थे, हम इसकी लेंथ को इसकी हाइट के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास एरिया आ जाता है। इसी तरह हम ए एक्स को जब हम बी वाई के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास एक एरिया आ जाता है जिसकी डायरेक्शन इस प्लेन से बाहर होती है, पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में। तो जब हमने फर्स्ट दो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को मल्टीप्लाई किया, ए एक्स को बी वाई के साथ मल्टीप्लाई किया, हमारे पास एक वेक्टर आ गया जिसकी डायरेक्शन इस स्क्रीन से बाहर थी। और फिर जो बाकी के दो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स रह गए थे उनको हम आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, जो कि ए वाई और बी एक्स हैं। अब हम वाई से बी एक्स की तरफ जा रहे हैं तो राइट हैंड रूल के मुताबिक हमारी जो रिजल्टेंट वेक्टर आएगा वो इस प्लेन से ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा और वो भी एक एरिया होगा ऑब्वियसली जिसका मैग्नीट्यूड डिफरेंट होगा पहले वाले एरिया से, क्योंकि ए वाई बी एक्स मुख्तलिफ क्वांटिटीज हैं। यानी हमारे पास दो Vectors आ गए हैं, एक स्क्रीन से बाहर है, एक स्क्रीन से अंदर है, तो हम उन दोनों का नेट इफेक्ट लेना चाहते हैं। तो हम उन दोनों Vectors को, चूंकि इनकी डायरेक्शन ऑपोजिट है, तो हम एक्चुअली उनको ऐड करें हैं, मगर हम उनको माइनस साइन के साथ लिखते हैं क्योंकि उनकी डायरेक्शन ऑपोजिट है। ये बेसिकली नेट वेक्टर है ए और बी के, जब हम परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारे पास वेक्टर आता है और इसकी डायरेक्शन क्या है, जेड डायरेक्शन है। इस तरह हम अगर हमारे पास तीन कोऑर्डिनेट्स हों एक्स वाई और जेड, तो उनका भी हम वेक्टर प्रोडक्ट ले सकते हैं। जो दो Vectors को मल्टीप्लाई करते हैं वो जो प्लेन में होते हैं, तो जो रिजल्टेंट वेक्टर का हमारे पास जो कंपोनेंट आता है वो इनके परपेंडिकुलर कंपोनेंट आता है। एक्स और वाई को मल्टीप्लाई करके रिजल्टेंट वेक्टर का जेड कंपोनेंट आता है जो कि हमने अभी निकाला। रिजल्टेंट वेक्टर का एक्स कंपोनेंट लेने के लिए हमें वाई और जेड का आपस में परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और वाई लेने के लिए एक्स और जेड को आपस में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसी प्रोसीजर के तहत। इसके अलावा हम वेक्टर प्रोडक्ट जो है वो साइन थीटा से भी ले सकते हैं। ए और बी के मैग्नीट्यूड को अगर हम साइन थीटा के साथ मल्टीप्लाई करें तो जिस तरह कॉस थीटा पैरेलल कंपोनेंट्स देता है दो Vectors के आपस में, इसी तरह साइन थीटा जो है वो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स लेता है। साइन 90 के ऊपर वन होता है और साइन जीरो के ऊपर जीरो होता है। वेक्टर प्रोडक्ट की आ, समझने के लिए हम एक एग्जांपल देखते हैं Torque की। फ़र्ज करें हमारे पास एक बॉडी है जिसका centre of gravity, centre of gravity एक बॉडी का एग्जैक्ट सेंटर होता है जिसके ऊपर हम उसको एक पॉइंट पे बैलेंस कर सकते हैं। अब हम इस सेंटर ऑफ ग्रेविटी को फिक्स कर देते हैं, इस दीवार पे हम कोई कील ठोक देते हैं और ये समझें एक फुट रूलर था, इसको हमने इस सेंटर ऑफ ग्रेविटी के ऊपर फिक्स कर दिया, ठीक है।
और अब हम इस के एक पॉइंट P के ऊपर फोर्स अप्लाई करेंगे। ये फोर्स एक वेक्टर है और सेंटर ऑफ ग्रेविटी से लेके P तक का जो डिस्टेंस है, इस, ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसको हम d कह देते हैं, ये इसका डिस्प्लेसमेंट है। अब फोर्स के दो कंपोनेंट्स हैं इस डिस्प्लेसमेंट के निस्बत से, एक इस डिस्प्लेसमेंट के पैरेलल है, एक इस डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है। जो इसके पैरेलल है उसकी वजह से, फोर्स के पैरेलल कंपोनेंट की वजह से डिस्प्लेसमेंट, लीनियर डिस्प्लेसमेंट पैदा होती है, उसकी वजह से वर्क होता है। चूंकि हमने इस क्वांटिटी को फिक्स कर दिया है इसलिए पैरेलल कंपोनेंट की वजह से कोई असर नहीं हो रहा, सिर्फ और सिर्फ फोर्स का परपेंडिकुलर कंपोनेंट इसके ऊपर एक्ट कर रहा है, उसकी वजह से ये बॉडी लीनियरली डिस्प्लेस नहीं हो सकती। लेकिन इसके ऊपर एक और इफेक्ट प्रोड्यूस होता है जिसको हम Torque कहते हैं, जिसकी वजह से ये बॉडी घूम जाती है अपने सेंटर ऑफ एक्सिस के अराउंड। और ये जो इफेक्ट है इसको Torque कहते हैं और ये सिर्फ और सिर्फ फोर्स के परपेंडिकुलर कंपोनेंट की वजह से होता है। यानी अगर आप Torque मेजर करना चाहते हैं तो आपको फोर्स और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को मल्टीप्लाई करना चाहिए। तो हमें पता है कि वेक्टर प्रोडक्ट हमें परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स मल्टीप्लाई करके देता है, इसलिए हम फोर्स को डिस्प्लेसमेंट के साथ cross product लेंगे तो हमारे पास Torque आ जाएगा कि कितना Torque प्रोड्यूस हुआ है। को हम साइन थीटा से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अभी हमने वर्क और Torque के बारे में पढ़ा, इससे रिलेटेड एक कॉन्सेप्ट है Equilibrium, जिसकी दो कंडीशन होती हैं। फर्स्ट कंडीशन ये होती है कि हमारे पास एक बॉडी है और उसके ऊपर कोई फोर्स एक्ट नहीं कर रहा, तो उसका फोर्स अप्लाइड उसके ऊपर जीरो है। दूसरी कंडीशन ये है कि उसके ऊपर बहुत सारे फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं मगर वो फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं। और तीसरी कंडीशन ये है कि फोर्स एक्ट कर रहा है लेकिन फोर्स मेजर किया जाता है मास इनटू एक्सेलरेशन से, तो वो जो हम उसके ऊपर जोर लगा रहे हैं उसकी वजह से एक्सेलरेशन प्रोड्यूस नहीं हो रही, एक्सेलरेशन जीरो है और वो बॉडी यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ मूव कर रही है। इन तीनों में से अगर कोई भी कंडीशन ट्रू होती है तो हमारे पास सम ऑफ फोर्सेस जीरो आएगा। यानी फर्स्ट कंडीशन में फोर्स अप्लाई नहीं हो रहा, दूसरे कंडीशन में फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं और तीसरी कंडीशन में फोर्स इसलिए जीरो है क्योंकि एक्सेलरेशन जीरो है। इसको कहते हैं फर्स्ट कंडीशन ऑफ Equilibrium. और जो बॉडी इन तीन कंडीशन को सेटिस्फाई करती है उसको हम कहते हैं कि वो ट्रांसलेशनल Equilibrium है। दूसरी कंडीशन Equilibrium की होती है कि सम ऑफ टॉर्क्स उस बॉडी के ऊपर जीरो हो। इसकी भी तीन कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन में तो उसके ऊपर कोई फोर्स एक्ट ही नहीं कर रहा, दूसरी कंडीशन में उसके ऊपर टॉर्क्स एक्ट कर रहे हैं, उसके ऊपर फोर्स के परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स एक्ट कर रहे हैं लेकिन वो एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं। और तीसरी कंडीशन में फोर्स इस तरह एक्ट कर रहा है कि एक्सेलरेशन जीरो है, एक्सेलरेशन प्रोड्यूस नहीं हो रही, यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ वो बॉडी घूम रही है। इन तीनों कंडीशन में से अगर ये तीनों कंडीशंस सेटिस्फाई हो तो हमारे पास सम ऑफ टॉर्क्स जीरो आता है और बॉडी जो है हम कहते हैं कि वो रोटेशनल Equilibrium में है। अगर ये दोनों कंडीशन Equilibrium की सेटिस्फाई हों तो हम कहते हैं कि वो बॉडी Equilibrium में है।
A force F 2i plus 3j unit has its point of application moved from this point to this point. Work done is basically हमारे पास एक बॉडी थी जिसके ऊपर हमने एक फोर्स अप्लाई किया और वो इस पोजीशन से मूव करके इस पोजीशन पे आ गई। इन दोनों पोजीशन के हमारे पास पोजीशन Vectors दिए गए हैं और हमने इन दोनों का डिफरेंस फाइंड करना है जो कि इनका ये है। दैट सपोज़ ये इनकी, इसकी डिस्प्लेसमेंट है। तो मैं सबसे पहले इन दोनों पॉइंट्स को आपस में सब्ट्रैक्ट करती हूँ तो मेरे पास डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आ जाएगा। मैं फाइव और सेवन फाइव सेवन पॉइंट्स में से वन थ्री को सब्ट्रैक्ट करूँगी। Five let suppose i plus seven j में से मैं सब्ट्रैक्ट कर रही हूँ आई माइनस थ्री जे को तो मेरे पास डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आएगा जो कि बराबर है four i plus four j के। और अब मैं इसको एफ़ डॉट डी कर दूँगी। मैं इसके एक्स कंपोनेंट को एफ़ के एक्स कंपोनेंट के साथ मल्टीप्लाई करूँगी फोर टू ज़र एट और मैं इसके वाई कंपोनेंट को एफ़ के वाई के साथ मल्टीप्लाई करूँगी फोर थ्री ज़र ट्वेल्व तो मेरे पास आंसर आ जाएगा twenty units is the work done. अब हम एक और एग्जांपल देखते हैं जिसमें हम two forces 5 Newton and 10 Newton are acting at 0 and P respectively on a uniform meter rod suspended at the position of center of gravity 50 centimeter mark. हमारे पास एक मीटर रॉड है जिसका सेंटर ऑफ़ ग्रेविटी हमें बताया गया है कि 50 सेंटीमीटर के ऊपर है। इसका मतलब है कि चूँकि ये एक यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर है तो इस रॉड की टोटल लेंथ जो है वो 100 सेंटीमीटर है, अगर उसका सेंटर ऑफ़ ग्रेविटी 50 सेंटीमीटर के ऊपर है। ओ पॉइंट के ऊपर एक फोर्स एक्ट कर रहा है 5 न्यूटन और एक फोर्स एक्ट कर रहा है पी पॉइंट पे टेन न्यूटन। लेकिन पी पॉइंट की हमें लोकेशन नहीं पता, हमने पी पॉइंट की लोकेशन फाइंड आउट करनी है। तो हम अब ये बॉडी Equilibrium या सस्पेंडेड एट लिखा हुआ है पोजीशन ऑफ़ सेंटर ग्रेविटी, ये Equilibrium में हम एज्यूम करते हैं, हमें Equilibrium में है तो हमें फॉर श्योर पता है कि जो इसके ऊपर सम ऑफ़ टॉर्क्स है वो ज़ीरो है। हमारे पास एक Torque जो है वो ज़ीरो, इसको हम टी ओ कह देते हैं, ये इस फाइव न्यूटन फोर्स की वजह से है। फाइव न्यूटन इंटू इसका जो डिस्प्लेसमेंट है सेंटर ऑफ़ ग्रेविटी से 50 सेंटीमीटर से हमने मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास 250 न्यूटन सेंटीमीटर ये Torque आ गया। दूसरा जो Torque पी की वजह से है वो 10 न्यूटन इंटू, अब हमें ये डिस्टेंस नहीं पता, इसको हम डी कह देते हैं। हमें ये पता है कि टी ओ जो है वो टी पी के बराबर है, तो हम 250 न्यूटन सेंटीमीटर को 10 न्यूटन इंटू डी के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आ जाता है डिस्टेंस जो है वो न्यूटन न्यूटन से कैंसिल हो गया 25 सेंटीमीटर डी है, यानी सेंटर ऑफ़ ग्रेविटी से पी जो है वो या 25 सेंटीमीटर इधर है या 25 सेंटीमीटर इधर है। तो ये जो डिस्टेंस है ये 25 सेंटीमीटर बनता है और ये जो बनता है ये 75 सेंटीमीटर बनता है। इस मीटर रूल के मुताबिक 25 का ऑप्शन हमें नजर नहीं आ रहा, 75 हमें नजर आ रहा है, जो कि इसका दुरुस्त जवाब है।